दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओप्पो के अपकमिंग फ्लैगशिप स्मार्टफोन के बारे में, जो कि होने वाला है OPPO Find X3 Pro। जहां दोस्तों इस स्मार्टफोन में क्वालकॉम का लेटेस्ट प्रोसेसर 8088 का पावरफुल चिपसेट दिया जाएगा। वहीं साथ में आपको QHD+ high refresh rate का भी डिस्प्ले दिया जाएगा। वहीं साथ में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। और इस स्मार्टफोन के बारे में मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन आ गई है और इस स्मार्टफोन का एक वीडियो भी लीक हुआ है, जो कि इस वीडियो में हम इस स्मार्टफोन के बारे में सारी डिटेल के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो स्वागत है हमारे चैनल पर, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस के बारे में, क्योंकि एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाला है तो इस स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस भी काफ़ी कमाल का देखने को मिलेगा। तो इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 888 का पावरफुल चिपसेट दिया गया है। वहीं साथ में LPDDR5 RAM को सपोर्ट करता है, जो कि UFS 3.1 का भी सपोर्ट मिलेगा। वहीं साथ में आपको 12 GB का रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा और साथ में आपको 256 GB और 512 GB internal storage का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो परफॉर्मेंस भी काफ़ी अमेजिंग मिलने वाला है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे इसके डिस्प्ले के बारे में। तो 6.7 इंचेस की एक बड़ी डिस्प्ले दिया गया है, जो QHD+ AMOLED display होगा, जिसके अंदर 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट का भी सपोर्ट मिलेगा। वही साथ में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो डिस्प्ले वाइज भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा इस स्मार्टफोन में। अब हम बात करेंगे इसके कैमराज के बारे में। तो रियर में क्वाड कैमरा का सेटअप मिलेगा, प्राइमरी 50 मेगापिक्सल्स का, अल्ट्रा वाइड 50 मेगापिक्सल्स का, डेप्थ 13 मेगापिक्सल्स का, माइक्रो 5 मेगापिक्सल का। वहीं सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए 32 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा का सपोर्ट मिलेगा। ओवरऑल अगर हम कैमरा की बात करते हैं तो इस स्मार्टफोन में काफ़ी अच्छी क्वालिटी की कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक अच्छा फोटो क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करने वाले हैं इसकी बैटरी के बारे में। तो 4500 mAh की एक पावरफुल बैटरी देखने को मिलेगी। साथ में आपको 65 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा। दोस्तों ओवरऑल स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस की अगर हम बात करते हैं तो एक पावरफुल प्रोसेसर दी गई है, साथ में QHD+ AMOLED display देखने को मिलेगी। वहीं साथ में आपको ओप्पो और वीवो के कैमरा क्वालिटी आप सबको पता ही होगा कि उसमें कितना ज़बरदस्त कैमरा क्वालिटी देखने को मिलता है। तो नो डाउट इस स्मार्टफोन में भी काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी देखने को मिलेगा। वहीं अब हम बात करते हैं इसकी लॉन्च डेट और प्राइस के बारे में। तो ये स्मार्टफोन मार्च के एंड तक या फिर अप्रैल के फर्स्ट वीक के अंदर यह स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च हो सकता है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 50,000 के आसपास इसका प्राइस देखने को मिल सकता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।